दुनिया के सभी लोग कुछ न कुछ अपनी पसंदीदा सामान खरीदते हैं, चाहे वह शॉप से हो या मॉल से हो या फिर वो इंटरनेट के ज़रिए ऑनलाइन ख़रीदे। जैसे ही हम कोई सामान खरीदते हैं तो हम ग्राहक यानी consumer बन जाते हैं। Consumer Protection Act 1986 के अनुसार कोई भी आदमी कोई चीज़ या कोई सर्विस वो खुद के लिए खरीदते हैं तो वो consumer बन जाते हैं, तो उसे consumer यानी उपभोक्ता कहा जाता है। Consumer Protection Act 1986 के अनुसार consumer फोरम में सिर्फ consumer ही शिकायत कर सकता है। consumer को कस्टमर, बायर जैसे नामों से भी जाना जाता है। सो गाइस, मैं हूं engineer raza और आज हम बात करने वाले हैं Consumer Protection Act 1986 के बारे में। यानी आप कोई सामान खरीदते हैं या कोई सर्विस लेते हैं तो उसमें आपको कोई प्रॉब्लम आती है, कोई परेशानी आती है, तो आप कब, कहां और कैसे शिकायत कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। मेरे तो खून में ही टाइटेनियम है, आप ऐसा करने की कोशिश कीजिएगा और आप चाहें तो कर भी सकते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं consumer फोरम होता क्या है। consumer फोरम एक सरकारी संस्था होता है। Consumer forum ministry for consumer and food के अंतर्गत आ जाते हैं। इस मिनिस्ट्री के अनुसार साल 2016 में 90,000 उपभोक्ता ने शिकायत की थी, जिसे स्टेट लेवल पे 92% इसका समाधान कर लिया गया था। चलिए अब हम बात करते हैं कि किसके खिलाफ शिकायत की जा सकती है। आप दुकानदार के खिलाफ भी शिकायत कर सकते हैं जहां से आपने सामान ख़रीदा है, या आप किसी कंपनी के खिलाफ भी शिकायत कर सकते हैं, या आप डीलर के खिलाफ भी शिकायत कर सकते हैं जिसके साथ डील की हो, या फिर आप सर्विस प्रोवाइडर के खिलाफ भी आप शिकायत कर सकते हैं। जैसे आपका इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है, केबल ऑपरेटर है, इस तरीके का है। ये सब सर्विस प्रोवाइडर में आते हैं और आप इन सब के खिलाफ है शिकायत कर सकते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं कि शिकायत कौन कर सकता है। विक्टिम consumer यानी कोई सामान खरीदा है, कोई सामान परचेज किया, वो शिकायत कर सकता है, या कोई भी फॉर्म चाहे वो रजिस्टर हो या ना हो वो भी शिकायत कर सकता है। कोऑपरेटिव सोसाइटी या लोगों का कोई भी ग्रुप हो वो शिकायत कर सकता है। राज्य या केंद्र सरकारें भी शिकायत कर सकती हैं। consumer की मौत हो जाती है तो इस सिचुएशन में consumer के कानूनी वारिस भी शिकायत कर सकते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं, आप जो भी कंप्लेन करते हैं, कोई शिकायत करते हैं, उसमें क्या होना चाहिए। शिकायत में शिकायतकर्ता के नाम और विपक्ष के नाम है उस सब का पूरा पता होना चाहिए। शिकायत में कोई भी आरोप लगाया गया है उसके समर्थन में ये सब डॉक्यूमेंट होना चाहिए, जैसे मेसो, रसीद, एग्रीमेंट वगैरह सब आपके पास डॉक्यूमेंट होनी चाहिए। consumer फोरम में शिकायत करने के लिए बहुत ही कम फीस लगती है और इसके लिए आपको किसी एडवोकेट की हायर करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। सिर्फ एप्लीकेशन पे आपका सिग्नेचर होनी चाहिए।
एप्लीकेशन की 3 कॉपी जमा करानी होती है, जिसमें एक कॉपी ऑफिस और एक कॉपी अपोजिशन पार्टी के लिए भी होती है। शिकायत के साथ ही आप पोस्टल ऑर्डर या डिमांड ड्राफ्ट के साथ फीस जमा करनी होती है। डिमांड ड्राफ्ट या फिर पोस्टल ऑर्डर प्रेजेंट या डिस्ट्रिक्ट फॉर्म या फिर स्टेट लेवल पे आपको के इतिहास में बनता है। शिकायत के आखिर में आपको ये बताना होता है कि आप आखिर कोर्ट से चाहते क्या हैं, यानी आप केस क्यों कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल कि जैसे कि आप सामान बदलने के लिए केस कर रहे हैं, या आपको कोई नुकसान हुआ इसके लिए आप केस कर रहे हैं, या आपके साथ मानसिक परेशानी हुई है उसके लिए आप कंपनी को केस कर रहे हैं कंपनी पे, या मुकदमे का जो खर्च होगा उसके लिए केस कर रहे हैं। चलिए अब हम बात करते हैं कंप्लेन की कहाँ जाती है। अगर आपके सामान की लागत 20 लाख रुपये से कम हो तो डिस्ट्रिक्ट फोरम में शिकायत कर सकते हैं। अगर आपके 20 लाख रुपये से 1 करोड़ के बीच की हो तो इसकी शिकायत आप स्टेट कमीशन में कर सकते हैं। और अगर आपके सामान की कीमत 1 करोड़ रुपये से अधिक हो तो उसकी शिकायत आप नेशनल कमीशन में कर सकते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं कंप्लेन करने के लिए कितनी फ़ीस पे करनी होती है। अगर आप 1 लाख रुपए तक के मामले के लिए कंप्लेन कर रहे हैं तो 100 रुपये की फ़ीस देनी होती है। अगर आप 1 लाख से 5 लाख तक के मामले के लिए कंप्लेन कर रहे हैं तो 200 रुपये की फ़ीस देनी होती है। अगर आप 10 लाख रुपए तक के मामले के लिए कंप्लेन कर रहे हैं तो 4,000 रुपये की फ़ीस देनी होती है। अगर आप 20 लाख रुपए तक के मामले के लिए कंप्लेन कर रहे हैं तो 500 रुपये की फ़ीस देनी होती है। अगर आप 50 लाख रुपये तक के मामले के लिए कंप्लेन कर रहे हैं तो आपको 2000 रुपये तक के कम फीस देनी होती है। अगर आप 1 करोड़ रुपये तक के मामले के लिए कंप्लेन कर रहे हैं तो आपको 4000 रुपये आपको फीस देनी होती है। चलिए अब हम बात करते हैं कि कोर्ट कोई आदेश देता है, अपोजिशन पार्टी उसका पालन नहीं करती है तो फिर क्या होता है। अपोजिशन पार्टी अगर कोर्ट के आदेश का पालन नहीं करती है तो उसे कंप्लेन करने वाले के 10,000 की पेनल्टी और 3 साल तक की सज़ा दी जा सकती है। सज़ा भुगतने के बाद भी अगर आदेश का पालन बाकी रहता है, यानी वो पेनल्टी नहीं चुकाता है, तो ज़रूरत के मुताबिक आदेश का पालन करवाने के लिए उसकी प्रॉपर्टी भी जब्त कर ली जाती है।
चलिए अब हम बात करते हैं consumer court में आप कंप्लेन कैसे कर सकते हैं। consumer court में आपको कंप्लेन करने के लिए 4 ऑप्शन मिलते हैं। पहला है कि आप उसे ऑफलाइन कंप्लेन कर सकते हैं, तो उसके लिए आपको एप्लीकेशन लिख के consumer court में आपको जमा करना पड़ेगा। दूसरा ऑप्शन है कि आप कॉल करके भी आप कंप्लेन कर सकते हैं। उसके लिए आपको 1800110000 पे कॉल करना होगा या 14404 पे आप इस नंबर पे कॉल करके कंप्लेन कर सकते हैं।
इस नंबर पे कॉल करके आप अपनी कंप्लेन रजिस्टर करा सकते हैं। और तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाता है कि आप SMS के द्वारा भी अपने कंप्लेन को रजिस्टर करा सकते हैं। जो आप यहाँ पे नंबर देख रहे हैं कि 8130009809, तो इस नंबर पर आप SMS करके भी आप कंप्लेन करा सकते हैं। जैसे ही आप इस नंबर पे SMS करेंगे तो आपको वो कॉल बैक करेंगे और कॉल बैक करने के बाद आप इस नंबर पे आप अपना कंप्लेन रजिस्टर करा सकते हैं। और चौथा ऑप्शन है कि आप ऑनलाइन ही consumer court में आप कंप्लेन कर सकते हैं। तो जिसके लिए आपको अपने ब्राउज़र में टाइपिंग करना होगा consumerhelpline.gov.in। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, जहां से जाने के बाद डायरेक्ट आप इस पेज पे आ सकते हैं। तो आप ये लिख इंटर करेंगे तो आप इस पेज पर आ जाएंगे। अगर आप मेरे जो लिंक दिए हैं उस पर नहीं जाना चाहते हैं तो इसको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आइएगा। यहाँ पर देख रहे हैं कि रजिस्टर ऑनलाइन here, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने इस तरीके से ये पेज ओपन होके आ जाता है। तो आपके सामने कुछ इस तरीके से ये पेज ओपन होके आ जाएगा। अब यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम डालना है, जो भी आपका फर्स्ट नेम यहाँ पर डालना है, लास्ट नेम यहाँ पे डालना है। इसमें से जेंडर चूज कर लेना है, मेल फीमेल जो भी है इसमें से आपको चूज कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर अपना कॉन्टैक्ट नंबर देना है, जो भी कॉन्टैक्ट नंबर है इसमें डाल देना है। इसके बाद अपना एक ईमेल आईडी, इसमें आपको जो भी ईमेल आईडी है इसमें ईमेल आईडी आपको डाल देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको पासवर्ड डालना है। पासवर्ड कैसा होना चाहिए आपको नीचे नोट में दे रखा है। यहाँ पे capital letter, small letter, special character और कोई नंबर होना चाहिए। तो उस तरीके से आपको यहाँ पे पासवर्ड चूज कर लेना है। पासवर्ड को दोबारा से यहाँ पे कंफर्म करेंगे। इसके बाद ये कैप्चा है, कैप्चा इसमें आपको डाल के यहाँ पे साइन अप पे ओके कर देना है। साइन अप पे ओके होते ही आपके सामने OTP आएगा, जो OTP आपको यहाँ पे डालना है। चलिए मैं पासवर्ड को निर्भर कर देता हूँ। जो भी आप रजिस्टर मोबाइल नंबर दिए थे उस पर आपको OTP आया होगा, OTP आपको यहाँ पे डाल देना है। OTP डालने के बाद ये कैप्चा है, कैप्चा है यहाँ पे आपको डाल देना है। डालने को यहाँ पे आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करते ही देखिए ये बोल रहा है कि your account is active. अब यहाँ पे ओके कर दीजिए, आपका अकाउंट यहाँ पे एक्टिव हो चुका है। अब यहाँ पे आप अपना ईमेल आईडी देंगे, पासवर्ड यहाँ पे आप टाइप करेंगे, ये कैप्चा है, कैप्चा यहाँ डाल के यहाँ साइन इन करेंगे। जो पासवर्ड आप चूज किए थे वही पासवर्ड यहाँ देना है, ईमेल आईडी जो दिए थे वो देना है, कैप्चा डाल के यहाँ पे साइन इन कर लेना है। यहाँ आपका ये पोर्टल ओपन होके आ जाता है। यहाँ पे एग्री करने से पहले सिंपली यहाँ पे RTI के आप खिलाफ आप यहाँ पे कुछ कंप्लेन नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे कोर्ट रिलेटेड या सब्जेक्ट के मैटर के खिलाफ आप यहाँ पे कोई भी कंप्लेन कहीं नहीं कर सकते हैं। यहाँ ग्रीवेंस अगेंस्ट फॉरेन गवर्नमेंट के खिलाफ आप कोई भी कंप्लेन नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे रिलीजियस मैटर के खिलाफ आप कोई भी कंप्लेन नहीं कर सकते हैं और यहाँ पे आप कोई सलाह भी नहीं दे सकते हैं। तो यहाँ पे आपका जो भी रियल प्रॉब्लम है उसी की यहाँ पे आपको कंप्लेन करनी चाहिए। इसके लिए यहाँ पे एग्री पे ओके करेंगे। एग्री पे ओके करते ही ये डैशबोर्ड आपके सामने में ओपन होके आ जाता है। तो ये आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म है, यहाँ आप ऑनलाइन ही कंप्लेन कर सकते हैं।
सबसे पहले यहाँ पे आप चूज करना है कि कंप्लेन करना चाहते हैं, क्वेरी चाहते हैं, तो यहाँ पे आप सिर्फ कंप्लेन करना चाहते हैं। यहाँ पे अपना स्टेट चूज कर लेंगे, जो भी स्टेट्स हैं तो ये आपको यहाँ पे स्टेट चूज कर लेना है। यहाँ से आप अपना सिटी चूज कर लेंगे, जो भी सिटी है तो आपको इस सिटी आपको यहाँ से चूज कर लेना है। यहाँ से अपना इंडस्ट्री चूज कर लेना। फॉर एग्जांपल कि अगर आपने कोई प्रोडक्ट आप परचेज किया है तो आप जो भी प्रोडक्ट आप परचेज किए हैं और आपके साथ धोखा हुआ तो यहाँ पे आप ई कॉमर्स इसमें से चूज कर लेंगे। यहाँ बोला जा रहा है कि ये नोट में यहाँ पर देख रहे हैं कि रेट में यहाँ बोला जा रहा है कि जो भी आप प्रोडक्ट आप परचेज किए हैं तो आपके पास पेपर होना चाहिए, वो पेपर आपको इसमें देना होगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं सेलेक्ट कैटेगरी आपको इसमें से चूज कर लेना है। तो यहाँ पे आपको ढेर सारा देखिए मिल जाता है। यहाँ पे loan, insurance, property, e commerce, mobile wallet, payment, तो यहाँ पे बहुत सारा यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है। जैसे मैंने मोबाइल परचेज किया है तो यहाँ पे मैं ऑनलाइन शॉपिंग इसमें से चूज कर लूँगा। और यहाँ तो हम ऑनलाइन में डाल ही सकते हैं, बट इसको हम ई कॉमर्स में भी डाल सकते हैं। चलिए हम यहाँ पे ऑनलाइन शॉपिंग ही रहने देते हैं। अब यहाँ पे आपको कंपनी का नेम चूज करना होगा कि आपने ये प्रोडक्ट कहाँ से परचेज किया है। तो यहाँ पे आपको मिल जाता है बहुत सारा अमेजोन इंडस्ट्री, तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि बिग हट, तो इस तरीके से यहाँ पे आपको ढेर सारा ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है। जैसे मोबाइल मैंने फ्लिपकार्ट से परचेज़ किया तो मैं यहाँ पे फ्लिपकार्ट चूज कर लेता हूँ। आप जिस जहाँ से भी जो भी कंपनी से परचेज़ किए हैं वो कंपनी को आपको चूज़ कर लेना है। मैं यहाँ पे फ्लिपकार्ट को चूज कर लेता हूँ। तो आप जो भी कंपनी से सामान परचेज किए हैं वो कंपनी का नाम आपको इसमें से चूज कर लेना है। यहाँ पे आपको नेचर ऑफ कंपनी चूज़ कर लेना है। ये मतलब यहाँ पर बोला गया था कि आपका जो भी सामान दिया है वो सही नहीं है, या आप सामान भेजा है वो ख़राब निकल गया है, या आपका सामान आया कुछ बोला और या आपको दे दिया कुछ और। तो इस तरीके से यहाँ पे आपको ढेर सारा ऑप्शन मिल जाता है। तो इसमें से आपको चूज़ कर लेना है, जो भी आपके साथ प्रॉब्लम हुआ है वो आपको इसमें से चूज़ कर लेना है। तो यहाँ हम चूज़ कर लेते हैं डिलीवरी ऑफ डिफेक्टिव प्रोडक्ट, क्योंकि मेरा प्रोडक्ट जो है मोबाइल जो है वो ख़राब है, तो मैं इस तरीके से इसको चूज़ कर लूँगा। यहाँ पे आपको प्रोडक्ट की वैल्यू चूज़ करना होगा क्योंकि इसी हिसाब से आपको फीस देनी होती है। इसके बाद यहाँ पे डीलर्स के name, contact number, email address जो भी है वो आप यहाँ पे टाइपिंग कर देंगे। फॉर एग्जांपल अगर आपने फ्लिपकार्ट से कोई भी सामान परचेज किया है, यहाँ पे आप यहाँ डिटेल पे जाएंगे। डिटेल पे जाने के बाद आपको कुछ इस तरीके से ऑप्शन ओपन होके आ जाता है। यहाँ पे आप देख रहे हैं स्क्रॉल डाउन करके नीचे आइएगा। नीचे आने के बाद देखिए यहाँ पे delivery speed by Google store item, मतलब ये जो है डिलीवरी किए हुआ है, तो ये मतलब इस पर आप इसका एड्रेस भी वहाँ पे दे सकते हैं, या आप फिर उस कंपनी का address, email ID, contact number जो भी हो उसमें आप डाल सकते हैं। इसके बाद यहाँ आपको डिटेल्स में बताना होगा कि आप क्या कंप्लेन करना चाहते हैं, आपके जो भी प्रोडक्ट है उसमें क्या डिफेक्ट है, क्या खराबियाँ है, या कोई आपके मतलब बोला नहीं लेके आया या लेके आया तो ख़राब निकल गया। तो इस तरीके से बहुत सारे आपके जो प्रॉब्लम हो सकते हैं, वो जितने प्रॉब्लम है आप सभी को इसमें आप टाइपिंग कर देंगे स्टेप बाय स्टेप, और जितने डिटेल में आप यहाँ पर टाइपिंग करेंगे उतना अप्रूव होने के ये चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो यहाँ पर आप जो भी प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हैं अपने प्रोडक्ट से रिलेटेड, वो सारे यहाँ पर आपको प्रॉब्लम को आपको स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे आपको टाइपिंग कर देना है।
इसके बाद यहाँ पे आपको 3 जो फाइल अपलोड करने की ऑप्शन मिलता है, यानी उस प्रोडक्ट की आप फ़ोटो खींच के भी आप इसमें अपलोड कर सकते हैं। और यहाँ पर देख रहे हैं कि साइज और JPG, JPEG, PNG, DOC और PDF file में होना चाहिए और मैक्सिमम फाइल जो है 5 MB तक का ये सपोर्ट करेगा। इसके बाद यहाँ पे आपको प्रोडक्ट सर्विस में आपको जो भी प्रोडक्ट मोबाइल है या कुछ और सामान है वो आपको यहाँ पर डाल देना है। मोबाइल है, वॉशिंग मशीन है या कोई हेडफोन है, कुछ भी आप प्रोडक्ट है तो यहाँ पर प्रोडक्ट टाइपिंग कर देना है, या यहाँ पे ऑर्डर नंबर डाल देना है। जो भी ऑर्डर आप करते हैं तो वहाँ पर ऑर्डर नंबर लिखा होता है बॉक्स पे, तो वो ऑर्डर नंबर यहाँ पे डाल देना है। ट्रांजैक्शन आईडी आपको होगा ही, बॉक्स पे लिखा रहता है, वो डाल देना है। कब आप परचेज किए थे वो डेट आपको यहाँ पे डाल देना है। यहाँ पे आपको जो है रजिस्ट्रेशन मोबाइल नंबर या और ईमेल आईडी कंपनी का जो है रहता है, कोई भी जैसे अमेजन से लेते हैं या फ्लिपकार्ट से लेते हैं तो उस कंपनी का आपको ईमेल आईडी आपको जो ओपन कीजिएगा उसका वेबसाइट तो ऊपर में ही मिल जाएगा, तो वो ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर यहाँ पे आप डाल सकते हैं। रेफरेंस नंबर आप जो भी लेते हैं तो वहाँ पर आपको रेफरेंस नंबर मिल जाता है, वो डाल देना यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आपको जो आप कितना मतलब आप कितने पैसा के लिए थे, जैसे मोबाइल लिए थे या 8-10 हज़ार का मोबाइल लेते हैं या कोई भी वॉशिंग मशीन या हेडफोन वगैरह लेते हैं तो कितने प्राइस का है वो आपको यहाँ पर डाल देना है। ये सभी फॉर्म फिलअप होने के बाद यहाँ पे आप यहाँ जाके यहाँ पे सबमिट कर देंगे। जैसे ही यहाँ सबमिट पर ओके करते हैं तो आपका जो भी कंप्लेन है सक्सेसफुली रजिस्टर हो जाती है और आपको एक कंप्लेन नंबर भी दे दिया जाता है। इसके बाद आप यहाँ पे कंप्लेन हिस्ट्री में जाके भी कंप्लेन किए रहेंगे वो आपको यहाँ पे शो कर देता है कि आपने कितनी कंप्लेन की हुई है। जैसे कि अभी मैंने कोई कंप्लेन नहीं की है तो यहाँ पे no data available in table, मतलब अभी मैं कोई भी कंप्लेन नहीं किया है इसलिए इस टेबल में शो नहीं कर रहे हैं। अगर आप कंप्लेन करते हैं तो ये आपको जो भी कंप्लेन है इसमें आपका शो करेगा। इसके बाद जैसे भी आप कंप्लेन को सबमिट कर देते हैं तो यहाँ पे कंप्लेन, यहाँ पे स्टेट, यहाँ consumer नेम आपका शो करेगा, यहाँ रजिस्ट्रेशन डेट, यहाँ पे स्टेटस बताएगा और यहाँ पे जो एक्शन में आपका क्या है रिप्लाई हो रहा है उसका यहाँ पे स्टेटस शो करेगा। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ से देख सकते हैं। तो गाइस आज के वीडियो में आपने जाना कि अगर आप कोई भी सामान परचेज करते हैं या अगर आप कोई भी प्रोडक्ट लेते हैं तो इसका कंप्लेन हम कैसे और कहाँ करेंगे। अगर आपके साथ कोई धोखा होता है या कोई प्रॉब्लम होती है तो उसका कंप्लेन आप कहाँ करेंगे, तो इसको आप इसी साइट पे आके बहुत ही आसानी तरीक़ा से जैसे मैं बताया हूँ वैसे आप इस पे आके आप बहुत ही आसानी से कंप्लेन ऑनलाइन कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन है तो नीचे कमेंट में जाके कमेंट कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस तरीके का नया नया वीडियोस पाइए आप रोज़ाना।